सेमसंग S21 FE 5G डिवाइस के अंदर इस मन्त आज ही डेट को एक नया अपटेट है और रोल आउट ओना स्टार्ट हो चुका है आज की डेट है 8 नवंबर तो आज की इस वीडियो में आपको यह जाने को मिलेगा कि इस अपटेट के अंदर कौन-कौन से नए फीचर से हैं वो स जल्दी ही आपर रिलीज कर दिया जाएगा डेट मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों कोई वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओल पर प्रेस कर जाना ताकि जैसे इस स्मार्टफोन के लिए कोई नया अप्टेट है वो रिलीज किया जाता है तो वीडियो आपको मारे चैनल पर देखने को मिल जाएगी अभी बात करें यह चो अप्टेट है वो कौन सा आया है तो फरस्ट और इस अप्टेट की जो साइज है वो आपको दिया गया है और 1UI 6.0 के एक से दो नई चेंजेज है वो भी आपको देखने को मिलते है जैसे कि अगर आप लोग गैलेरी अप्लिकेशन को ओपन करोगे ना तो जो भी आप लोगों ने एडिट यहां पर फोटो को किया वा होगा उसकी दो सेटिंग्स है वो आप लोग पाऊगे और दूसरी कोई इमेज है वहाँ पर आप लोग यह अपलाए कर पाऊगे तो इतना कोई बड़ा इस्पेसल फीचर नहीं है लेकिन एक चेंज आपको मिलता है जो कि मैंना आपको यहां पर बताया है और वहीं हम लोग बात करें 1UI 6.0 एंडूड 14 का ओफिशल उनके लिए अप्टेट मिल रहा है और जो नेक्स्ट अप्टेट है वो आपको सेमसंग S21 FE 5G जो डिवाइज है इसी के अंदर देखने को मिलेगा जो की काफी एक अच्छी बात है काफी जल्दी अप्टेट है वहाँ पर रोलाउट किया जा रहा है इस स्मार्टफोन के ल मिल जाएगी तो उसको आप लोग जोइन कर सकतो लिंक आपको नीचे डिस्क्रीश में देखने को मिल जाएगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने ना ताकि जैसे अप्टेट आ जाता है फीचर के रिगार्डिंग जो वीडियो है वह आपको मारे चैनल पर सबसे पहले देखने को मिल जाएगी और अगर आप लोगों कोई information अच्छी लेगी तो वीडियो को like करना मैं मिलता आप लोगों से next video में thank you